Hello everyone, hi, good morning, good afternoon, good evening. कैसे हैं आप सब लोग दोस्तों? मेरा नाम है उर्वशी जोशी एंड ये है मेरा channel triple three Highpriestess. दोस्तों आज का जो वीडियो है उसका टॉपिक है इड, जिसको कि हम सप्रेस डिज़ायर्स, सप्रेस इमोशंस भी कहते हैं, एंड Guilt consciousness. ये जो Guilt की एनर्जी है ना, ये थर्टी की है, बहुत ही ज़्यादा लो। ये Guilt ग्लानि के लेवल पे बहुत नीचे जब कोई व्यक्ति आ जाता है ना, तो वो बहुत सुसाइडल होने लगता है, डिप्रेशन में जाने लगता है, बहुत उसको गंदा फील हो रहा होता है इस एनर्जी लेवल पे, तीस के लेवल पे। बहुत मुश्किल हो जाता है यहाँ पे सर्वाइवल, जीना बहुत मुश्किल लगता है। बहुत लोग सुसाइडल हो जाते हैं इस लेवल पे। तो आज जो मैं आपसे बात कर रही हूँ, ये चीज़ मैं नोटिस कर रही हूँ पिछले कुछ दिनों से कई सारे लोगों के अंदर, ठीक है, और मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। डेफिनेटली आप भी कुछ लोगों में इस चीज़ को महसूस कर रहे होंगे। सी, अवेकनिंग के बाद सबसे पहले क्या होता है, हमारी इड एक्टिव होती है। इड मतलब हमारे subconscious माइंड में पड़े हुए सारे हमारे सप्रेस इमोशंस जो हैं वो बाहर आने लगते हैं, सरफेस पर आने लगते हैं। वो सारी इच्छाएँ जो हमारी पूरी नहीं हुई थी, वो सभी इमोशंस जो अंदर दबे हुए थे, वो सारे सरफेस पर आते हैं। अब इस टाइम पीरियड में अगर कोई व्यक्ति ज़्यादा अवेयर नहीं है, ठीक है, और सेल्फ लव में भी ज़्यादा रहता नहीं है, रहती नहीं है, उसको खुद से इतना प्यार नहीं है, खुद को उसने कभी इतनी प्रायोरिटी दी नहीं, और तो कई बार अनअवेयर पर्सन क्या होता है, चाहे वो उम्र दराज हो, चाहे वो चालीस पचास साल साठ साल का इंसान हो, महिला या पुरुष हो, चाहे वो एक शादीशुदा औरत हो, दो बच्चों की या दो बच्चों का या तीन बच्चों का पिता हो, और चाहे वो एक यंगस्टर हो, ठीक है, कॉलेज गोइंग स्टूडेंट ऐसा कोई हो, तो जब उनकी अवेकनिंग स्टार्ट होती है तो सबसे पहले उनकी सप्रेस डिज़ायर्स जो अनफुलफिल्ड रही हैं या वो सारे इमोशंस जो उनके दबे हुए थे वो सब कॉर्नर पर आते हैं। अब इस टाइम पीरियड में कई लोग क्या करते हैं, वो इतने अवेयर नहीं होते और वो इतना ज़्यादा अपनी इच्छाओं की या डिज़ायर्स के ग़ुलाम हो जाते हैं, या ये कह लो कि वो डिज़ायर जो उनकी पूरी नहीं हो पाई थी, जो उनके अंदर दबी हुई थी, जब वो सरफेस पर आती है तो वो इस तरीके से मजबूर हो जाते हैं उन इच्छाओं की पूर्ति के लिए कि वो कुछ भी करना शुरू कर देते हैं। मतलब अपनी उस इच्छा की पूर्ति के लिए वो किसी भी लेवल तक चले जाते हैं, चाहे उनको झूठ बोलना पड़े, घर में किसी को धोखा देना पड़े, समाज में धोखा देना पड़े, किसी को मैनिपुलेट करना पड़े, छुप छुपा के करना पड़े, कुछ भी करना पड़े, वो अपनी उस डिज़ायर की पूर्ति के लिए किसी भी लेवल पर चले जाते हैं, चाहे वो व्यक्ति किसी भी उम्र का हो। अगर वो अवेयर नहीं है, वो ज्ञान में नहीं है, तो ऐसा ही होता है उस व्यक्ति के साथ, ठीक है, कि मतलब वो कुछ भी करके उसकी पूर्ति, अपने उस डिज़ायर की पूर्ति करना चाहता है, क्योंकि वो डिज़ायर उसके ऊपर बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली हावी हो रही होती है। और अगर वो उस चीज़ को नहीं कर पा रहा होता है तो वो जी नहीं पा रहा होता है, जी नहीं पा रही होती है। और ऐसी कंडीशन में कई बार लोग एडिक्शन में चले जाते हैं। जैसे कि वो थॉट्स इतने ज़्यादा चल रहे होते हैं व्यक्ति के माइंड में कि वो थॉट्स को वो रोक नहीं पा रहा होता है और उसको उससे हटने के लिए कई बारी वो जैसे नशे कर रहा है या ड्रग्स कर रहा है या किसी भी प्रकार की गलत एडिक्शन में चला जाता है ताकि कुछ देर कुछ देर के लिए वो थॉट रुक जाए। ठीक है? तो ज़्यादातर लोग जो अवेयर नहीं हैं, जिनको थोड़ा ज़्यादा मतलब पता नहीं है, एक तरीके से ज्ञान नहीं है या अंधकार में हैं या कोई बताने वाला नहीं है, कोई समझाने वाला नहीं है, ऐसी कंडीशन में कई बार व्यक्ति जो है, चाहे किसी भी उम्र का हो, चाहे कैसा भी हो, शादीशुदा हो, स्टूडेंट हो, उम्र दराज हो, वो कई बार अपनी उस इच्छा की पूर्ति के लिए, यानी कि अपनी उस इड की डिज़ायर के लिए किसी भी लेवल पे जाके कोई भी काम जो है कर देते हैं। ओके? अब होता क्या है कि उस इच्छा के दबाव में, उस डिज़ायर के दबाव में व्यक्ति ने वो काम तो कर दिए, ओके, वो चीज़ें तो कर दी, परंतु उसके बाद कुछ समय के बाद उस व्यक्ति को जो है एकदम से जो है ऐसा फील होता है कि बहुत गंदा सा, एकदम उसको Guilt फील होने लगता है कि ये उसने क्या कर दिया। I mean, और वो फिर जो है ना आँखें नहीं मिला पाता, फिर धीरे धीरे मिला पाती किसी से, और उसको अंदर ही अंदर गंदा लगना शुरू होता है कि ये उसने क्या कर दिया, वो एक अच्छी इंसान नहीं है, वो एक अच्छा इंसान नहीं है, वो एक अच्छा पुरुष या स्त्री नहीं है, क्योंकि वो छुप छुपा के ये सब चीज़ें कर रही है या छुप छुपा के ये सब कर रहा है, तो उसको बहुत गंदा लगना शुरू होता है अंदर ही अंदर। मतलब सब कुछ वो व्यक्ति छुप छुपा के कर रहा है, लेकिन अंदर से ही कोई चीज़ है उसको जो उसको गंदा फील करा रही है कि जो भी तू कर रही है या जो भी तुम कर रहे हो ये घृणात्मक है, ये गंदा है। और उस कंडीशन में व्यक्ति जो है एकदम से ना नीचे की तरफ आ जाता है, मतलब उसका एनर्जी लेवल जो है वो बहुत नीचे आ जाता है, उसका लो पे आ जाता है वो व्यक्ति, मतलब जैसे शेम की एनर्जी पे या Guilt की एनर्जी जो कि बहुत ही लो है, बीस या तीस की एनर्जी है, यहाँ पे वो व्यक्ति आ जाता है। और ये एनर्जी लेवल पे उसको डिप्रेशन जैसा महसूस होना शुरू हो जाता है, उसको डिप्रेसिव फील होना शुरू हो जाता है, वो अपने आप को लेके घृणा करना शुरू कर देता है या कर देती है। ठीक है। और ऐसा व्यक्ति फिर बाहर लोगों से मिलना कम कर देता है, किसी की आँखों में आँखें देख के बात नहीं कर रहा होता है, क्योंकि उसको लगता है कि मैं किसी की आँखों में देखूँगा तो मैं जो छुप छुपा के कर रहा हूँ शायद सामने वाला मेरी आँखों को पढ़ लेगा, ऐसे मतलब बहुत उसके अंदर चलता रहता है।
वो नीचे अपना सर जो है नीचे रख मतलब झुका के रखेगा। जब कभी किसी मतलब महफिल में है या बहुत से लोगों के बीच में तो उसका सर जो है झुका रहेगा, झुका के अपने सर झुका के वो कहीं से निकलेगा या खड़ा रहेगा वहाँ पे या खड़ी रहेगी, क्योंकि उसको डर लग रहा होता है कि जो मैं अंदर से छुप छुपा के कर रहा हूँ या कर रही हूँ, ये बहुत गंदा है और कहीं किसी को पता ना चल जाए। तो सीधा वो जो भी उसने काम करे हैं अपनी इड की डिज़ायर्स की फुलफिलमेंट के लिए, जो भी उसने अपने सप्रेस डिज़ायर्स के दबाव में जो भी उसने का, कार्य कर दिए हैं या कर रहा है, उसकी वजह से धीरे धीरे वो अपने आप में बहुत शर्म फील करता है या बहुत उसको ग्लानि होती है और इसी वजह से वो लोगों से आँख नहीं मिला पाता है या मिला पाती है या फिर वो खुद को लेके बहुत गंदा फील करती है और उसको फिर धीरे धीरे डिप्रेसिव भी फील होना शुरू हो जाता है। मेरे को याद है मेरी एक क्लाइंट थी दो साल पहले, तो वो मतलब अवेकनिंग के बाद ऐसी ऐसी चीज़ें कर रही थी कि उसने एक दिन मुझे बोला कि क्यों दी होगी भगवान ने मुझे ये जर्नी मैम, मैं बहुत, मैं नहीं हूँ कहलाने डिवाइन फेमिनिन, मैंने इतने गंदे काम करे हैं अपनी डिज़ायर की फुलफिलमेंट के लिए कि मैं आपको क्या बताऊँ, मैंने हर गंदा काम किया, जबकि वो बहुत अच्छे फैमिली से थी, गुजरात से थी वो लड़की, और she was saying कि मैंने इतने गंदे काम करे, मैं कहलाने लायक ही नहीं हूँ मैम डिवाइन फेमिनिन। मतलब उसको इतना, मतलब वो, मतलब वो अपने आप से इतना, मतलब ऐसी हो गई है अंदर से जो भी उसने किया है उसकी वजह से कि वो अब खुलेआम वो बात बोल रही है कि मैं नहीं हूँ डिवाइन फेमिनिन कहलाने लायक। और एक ऐसी ही एक और भी इसके अलावा I remember एक लड़की और आई थी कुछ डेढ़ एक साल पहले एंड वो कुछ मूवीज़ वगैरह में कुछ ट्राई कर रही थी इधर उधर, तो she was saying कि मैम मैं डिवाइन फेमिनिन नहीं हो सकती हूँ। मैंने बोला क्यों? She said कि पता नहीं ये जर्नी मुझे कैसे मिल गई, मैं तो बहुत गलत कामों में हूँ। मैंने बोला कैसे गलत काम मतलब? She said कि हम, मैं तो जैसे इस इंडस्ट्री में हूँ तो यहाँ पे तो बहुत कुछ मैम आगे बढ़ने के लिए काफ़ी ऐसी चीज़ें करनी पड़ती हैं। एंड she said कि मतलब उस, उसने भी काफ़ी ऐसी चीज़ें करी हुई थी, तो उस मतलब उसको यकीन ही नहीं हो पा रहा था कि भगवान ने उसकी अवेकनिंग कराई है या वो भी डिवाइन फेमिनिन कहलाने के लायक है। वो खुद कोई मतलब मुझे अपने मुंह से ही बता रही है कि मैं नहीं हो सकती हूँ, मैं नहीं हूँ डिवाइन फेमिनिन, क्योंकि मैंने तो मतलब आगे बढ़ने के लिए ऐसे ऐसे काम कर रखे हैं। तो ये क्या हो रहा था बेसिकली जो है उसको शेम या Guilt या बहुत लो वाइब्रेशन एनर्जी पे वो व्यक्ति, वो पर्सन आ रखी थी। ऐसे बहुत सारे लोगों के साथ होता है कि जब वो अपने जीवन में जो है अपनी किसी इच्छा की पूर्ति के लिए बहुत बड़े-बड़े मतलब कुछ भी कर जाते हैं, तो बाद में उनको खुद से इतनी शर्म आती है कि वो कई बार ऐसे खुले में बोलते हैं कि मैं अच्छा इंसान नहीं हूँ, मैं अच्छा इंसान नहीं हूँ, है ना, मैं आप जैसे को डिज़र्व नहीं करता हूँ या करती हूँ, क्योंकि मैं अच्छा इंसान, अच्छी इंसान नहीं हूँ। ऐसे कई बार कई लोगों को आप कहते हुए मिलोगे। क्यों बोल रहे हैं वो ऐसा? क्योंकि उन्होंने अपनी लाइफ में आगे बढ़ने के लिए या अपनी इच्छा डिज़ायर्स की फुलफिलमेंट के लिए ऐसे ऐसे काम कर रहे होते हैं कि वो अंदर से मतलब घुट रहे होते हैं कि वो कितने गंदे इंसान हैं, कितने बुरे हैं। तो ऐसा बहुत सारे लोगों के साथ होता है आफ्टर अवेकनिंग की, जब उनकी इड एक्टिव होती है, आने की step number one suppress emotion surface पर आते हैं और वो अवेयर नहीं होते, ज्ञान में नहीं होते।
ऐसा कुछ उनके अंदर जुड़ नहीं रखा जो उनको कि प्रकाश की तरफ लेके जाए। तो कई बार वो उस इच्छा की पूर्ति के लिए बहुत सारे ऐसे कार्य कर जाते हैं ताकि वो शांत हो सकें, उनकी वो डिज़ायर्स फुलफिल्ड हो सके। तो उसके बाद वो कर कराने के बाद जो है उनको बहुत गंदा कुछ दिनों के बाद लगना शुरू हो जाता है, बहुत बुरा, एकदम Guilt पे आ जाते हैं वो, अपने आप को मतलब शेम पर आ जाते हैं और इस एनर्जी लेवल पे उनसे जिया नहीं जा रहा होता है क्योंकि ये एनर्जी लेवल बहुत ही ज़्यादा लो है। इसमें व्यक्ति डिप्रेशन में जाता है या तो फिर उसको सुसाइडल थॉट्स आते हैं। तो ऐसी कंडीशन में आप नोटिस करना, मेरे पास भी आते हैं, बहुत से लोग मेरे पास आते हैं, वो मुझसे एक ही बात रिपीट करके पूछते रहेंगे कि मैम ये जो मैंने किया ये सही था ना, अवेकनिंग के बाद वो तो मेरा ये था, वो तो मेरा वो था, वो तो मेरी ये थी, मैंने सही किया ना। तो कई बार मैं ये बोलती हूँ कि मुझे ये नहीं पता कि आपने जो किया वो सही था या गलत था, लेकिन हाँ मैं आपको कुछ टूल एंड टेक्निक बता सकती हूँ जिनको अगर आप फॉलो करो तो आप अपनी आत्मा से अंदर से जुड़ने लगोगे, अपने अंदर के भगवान से जुड़ने लगोगे, अपने अंदर के ब्रह्मांड यूनिवर्स से कनेक्ट होने लगोगे और आपको खुद को समझ आएगा कि जो आपने किया वो सही था कि गलत था। अपने अंदर के श्री कृष्ण से आप जुड़ने लगोगे। ये जो स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस है बेसिकली ये हैं क्या? बेसिकली ये वो टूल एंड टेक्निक्स हैं जिनसे कि आपके अंदर की नेगेटिव लेयर्स हटती हैं और फिर धीरे धीरे आप अपनी आत्मा यानी कि भगवान श्री कृष्ण से जुड़ने लगते हो। श्री कृष्ण ही आपकी आत्मा है, वहीं से आपको सारा ज्ञान मिलता है अंदर से। सो, ऐसे लोग जो अपनी इड के दबाव में यानी कि अपने सप्रेस डिज़ायर्स के दबाव में समाज को मैनिपुलेट करते हुए, घर वालों को मैनिपुलेट करते हुए किसी भी हद तक चले जाते हैं अपनी इच्छा पूर्ति के लिए और कर देते हैं वो सारे काम जो उनको अंदर से करने की इच्छा होती है, है ना। कई प्रकार के डिफेंस मैकेनिज्म, कई प्रकार की चालाकियाँ ये लोग यूज़ करते हैं, है ना। और इनको लगता है उस वक्त कि नहीं नहीं हम करेंगे सब कुछ क्योंकि हमें तो ये करना है पूरा, ये इच्छा पूरी करनी है कैसे भी करके। तो उसके बाद जब अंदर का Guilt उनके ऊपर हावी होता है तो ये लोग छटपटाते हैं, डिप्रेशन में जाते हैं, लोगों के पास जाते हैं भाग भाग के और पूछते हैं कि, और जैसे मेरे पास भी आते हैं कि हमने जो किया वो सही था, हमने जो वो तो हमारा ये था, वो तो हमारी ये थी, हमने जो किया वो सही था। वो क्यों पूछ रहे हैं बेसिकली ऐसा? क्योंकि उनको उनकी Guilt खा रही है अंदर ही अंदर, अंडरस्टैंड? उनको उनकी Guilt खा रही है कि वो तो शादीशुदा औरत थी, वो तो शादीशुदा आदमी था, उसकी तो जिम्मेदारियां कहीं और से जुड़ी हुई थी और उसने जो है सिर्फ अपने बॉडी डिज़ायर्स के लिए या अपनी फ़िज़िकल डिज़ायर्स के लिए ये ये कर दिया या कुछ और एक्स वाई जेड ना, कुछ भी चीज़ हो सकती है। तो वो Guilt उन्हें खाने लग जाती है अंदर से।
और फिर उस Guilt में उनका जीना बड़ा मुश्किल हो जाता है, उनको डिप्रेशन जैसा फील होना शुरू हो जाता है। उनको ऐसा लगता है उनके शरीर में कुछ बहुत बुरी तरह से वाइब्रेट कर रहा है, उनकी बॉडी में सेंसेशंस होते हैं, उनके दिमाग में अनलिमिटेड थॉट चलते हैं। तो ऐसे कंडीशन में वो लोगों को ढूंढते हैं कि जो भी मैंने किया वो सही था ना, जो मैं कर रही हूँ वो सही है ना। तो ऐसी कंडीशन में कभी भी किसी उसका जो Guilt है जो उसको खा रहा है, ऐसी कंडीशन में जब लोग किसी के पास जाते हैं तो अगर आपके पास कोई ऐसा आए तो आपने उसको ये नहीं कहना हाँ हाँ जो तूने किया वो बिल्कुल ठीक था, क्योंकि अगर आप ऐसे कर रहे हो तो आप भी कर्मों के भागीदार बन रहे हो। अंडरस्टैंड? आपने उसको बोलना है कि मुझे नहीं पता कि जो तुमने किया वो सही था या गलत था, पर मैं तुम्हें वो चीज़ें बता सकती हूँ या बता सकता हूँ जिससे कि तुम अपनी आत्मा से जुड़ सकती हो या जुड़ सकते हो, और फिर तुम्हारी आत्मा ही तुम्हें जवाब देगी कि जो तुमने किया वो सही था या गलत था। और उसके बाद आप उनको अच्छी किताबें, स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस या कोई अच्छे काउंसलर के बारे में बताओ, ठीक है। और जब वो व्यक्ति धीरे धीरे अच्छी प्रैक्टिसेस में आएगा, धीरे धीरे उसकी नेगेटिव लेयर निकलेंगी, वो अपनी आत्मा से जुड़ता चला जाएगा, उसको खुद ही समझ आएगा कि उसके साथ क्या हो रहा था या उसने क्या किया, उसकी लर्निंग होगी फिर, ठीक है। तो ऐसे Guilt कॉन्शियसनेस में कई लोग आते हैं जो अपनी इच्छा पूर्ति कर बैठे होते हैं, है ना, और या अपनी इच्छाओं के दबाव में आके कुछ भी कर बैठे होते हैं। बाद में अपने आप को सेटिस्फाइड फील कराने के लिए, अंदर से अच्छा फील कराने के लिए वो काउंसलर्स के पास जाते हैं, कई लोगों के पास जाते हैं, और उनको बस ये सुनना होता है कि हाँ जो उन्होंने किया वो बिल्कुल सही था। लेकिन अगर ऐसा कोई कोई बोल रहा है कि हाँ जी जो तूने किया बिल्कुल सही था, तो वो भी कर्मों का भागीदार बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें उसको ये नहीं बोलना कि जो तूने किया वो तो उसकी खुद की लाइफ है, खुद की लाइफ है, उसको खुद को ही समझना होगा कि क्या सही है और क्या गलत है, क्या ज्ञान है और क्या अंधकार है, उसको खुद को समझना होगा। पर फिर भी अगर वो पर्सन मदद मांगे या आपको उस पर दया आ रही है तो आप उसको अच्छी अच्छी प्रैक्टिसेस बताओ और इसको बोलो कि ये कंटिन्यू करती रहो या करते रहो, अपने आप तुम्हें समझ आ जाएगा क्या सही है और क्या गलत है। दोस्तों ये एक चीज़ मैं नोटिस कर रही थी कुछ दिनों से, मेरा दिल किया कि मैं आपके साथ शेयर करूं। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अगर आपके आसपास भी किसी के साथ आप ऐसी कोई चीज़ नोटिस कर रहे हो तो उसको सिर्फ स्पिरिचुअल प्रैक्टिस बताओ, ना कि आप उसको ये कहो कि हाँ ये सही था या क्या था। नहीं, वो उसकी जर्नी है, वो उसको खुद को सीखना है। ओके, तो बस यही था मेरा आज का वीडियो। I hope आप लोगों को अच्छा लगा हो। Thank you so much, bye bye, take care, God bless you all.